बात करें यहाँ से अगर आप <clears throat> soybean की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं कि 6306 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 6650 का ही लगा चुका है। छह फीसदी की गिरावट सोयाबीन के अंदर बनती नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सोयाबीन का वायदा बाजार तिरसठ सौ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। छह फीसदी का लोअर सर्किट सोयाबीन की कीमतों में आज हम देख रहे हैं शाम के कारोबारी सत्र होते होते। सुबह के मुकाबले शाम में सोयाबीन की कीमतों में ज्यादा गिरावट बनती नजर आ रही है। आपको बता दें कि बीते कारोबारी सप्ताह हमने सोयाबीन की कीमतों में 6900 के ऊपर के भी लेवल्स टच होते हुए देखे थे, टेस्ट होते हुए देखे थे, लेकिन वहां पर सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को नहीं मिली, बल्कि ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली ज्यादा देखने को मिली। इसका रीजन ये है कि जो सटोरिये हैं अब वो वायदा में भी एक्टिव हो गए हैं, खासकर कि अब सोयाबीन को लेकर, तो ऊपरी स्तरों से वो अब मुनाफा वसूली बंद करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बुआई के समय सटोरियों को इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिला था कि ज़्यादा मुनाफा कमा पाएं, इसलिए अब सटोरी एक बार फिर से एक्टिव हो गए हैं, चालू हो गए हैं सोयाबीन वायदा में, ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली लगातार कर रहे हैं। क्योंकि सोयाबीन अब हम ऐसा फंडामेंटल नहीं देख रहे हैं कि जो सोयाबीन की कीमतों को नीचे में गिरावट की ओर लेता जाए। भले ही जो प्रोडक्शन है उसके आंकड़े ज़्यादा बताए गए हों, 119 लाख टन का आंकड़ा दिया गया हो, लेकिन इस बात को भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि सोयाबीन की जो फसलें हैं महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में और अन्य राज्यों में बड़े पैमाने पर, बड़े स्तर पर खराब भी होती नजर आई हैं। तो अभी प्रोडक्शन के आंकड़े आने बाकी हैं पूरे तरह से। जब प्रोडक्शन का पूरा आंकड़ा आ जाएगा तभी सोयाबीन का प्रोडक्शन और उत्पादन कैसा रहने वाला है और खपत कितनी है, इसके एनालिसिस के बेसिस पर आगे आगे मंदी तेजी तय हो पाएगी। लेकिन अभी हाल फिलहाल में वायदा में आज हम देख रहे हैं कि 6900 के बाद 6300 तक दाम जाते सीधे नजर आए हैं। लगभग 600 पॉइंट की गिरावट बनी है सोयाबीन की कीमतों के अंदर, और जो निवेशक हैं वो सोयाबीन में अभी भी तेजी की ही ओर हैं। सोयाबीन में निवेशक बता रहे हैं कि आगे अभी इसमें तेजी ही देखने को मिलती रहेगी। आपको बता दें कि सोयाबीन का उत्पादन लगभग सोपा ने 119 लाख टन रहने का अनुमान जताया है, लेकिन भारी बारिश से फसलें खराब भी हुई हैं। दूसरा, इंटरनेशनल मार्केट में सोयाबीन की जो इस्तेमाल है, सोयाबीन का इस्तेमाल वो ज़्यादा बढ़ गया है। फॉर एग्जांपल let's say मैं एग्जांपल दूं अगर फॉर यूएस का, तो अमेरिका में जो वीट है और कॉर्न है, गेहूं और मक्के की कीमतों में जोरदार उछाल देखने को मिला है, जिसकी वजह से उनके ऑल्टरनेटिव के यूज़ पर सोयाबीन का यूज़ किया जा रहा है, सोयाबीन का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से सोयाबीन का इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ गया है अमेरिका में, मांग ज़्यादा बढ़ गई है इस्तेमाल ज़्यादा होने से, और ज़्यादा इस्तेमाल होने से ज़्यादा मांग बढ़ने से कीमतें भी ज़्यादा बढ़ गई हैं। तो इंटरनेशनल मार्केट में जो दाम तेज हुए हैं सोयाबीन का में, उसका असर साफ-साफ हम घरेलू स्तर पर भी पड़ता देख रहे हैं। भारत में भी सोयाबीन की कीमतों में तेजी बनती नजर आ रही है। किसी किसी Mandi में सोयाबीन 6700 से लेकर 8000 तक भी बिकती नजर आई है। तो जिस दाम की उम्मीद किसान कर रहे थे कि उन्हें इतना मिल जाए, तो अब वो अच्छे दिन सोयाबीन किसानों के लिए आना शुरू हो गए हैं। लेकिन एक सोचने वाली बात यह भी है कि जब किसानों ने दस हजार रुपये प्रति क्विंटल का बीज खरीदकर सोयाबीन की बुआई की थी, ऊपर से खाद अलग, पानी अलग, लेबर कॉस्ट अलग, बिजली की खपत अलग और Mandi तक ले जाने का खर्चा अलग, अगर इन सबको जोड़ा जाए और अगर किसानों को सोयाबीन के दस हजार रुपये क्विंटल दाम भी मिले, तब भी किसानों की लागत नहीं निकल रही है। तो किसान यही समझ के, सोच समझ के अभी इसलिए अपनी सोयाबीन को होल्ड कर रहे हैं, रोक कर चल रहे हैं, जिससे कि उनकी सोयाबीन के दाम कम से कम तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार तक हो जाएं, जिसकी वजह से उनकी जो लागत है कुछ निकल जाए और कुछ उन्हें मुनाफा भी हो जाए। क्योंकि इतने महंगे बीज पर, इतना महंगा बीज खरीद कर अगर आपको दस हज़ार की चीज़ खरीद कर अगर आप आठ हज़ार कमा रहे हैं तो वो कोई फ़ायदे का सौदा साबित नहीं होगा, बल्कि आपको उल्टा नुकसान ही होगा। तो जो जानकार हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं, वो सोयाबीन किसानों को अभी सोयाबीन को लगभग एक से डेढ़ दो महीने तक होल्ड करके चलने की सलाह दे रहे हैं कि सोयाबीन किसान अपनी सोयाबीन को अभी होल्ड कर लें, अभी और रोक लें, मंडियों में ना लेकर आएं, आवकें कम होंगी, डिमांड बढ़ेगी और कीमतें ऊपर में जाएगी, तब सोयाबीन किसान फिर अपनी धीरे-धीरे करके मंडियों में अपनी सोयाबीन की उपज लेकर आएं और फिर बिकवाल करें, तो जाके सोयाबीन किसानों को कुछ दाम सुधरते नजर आ सकते हैं। क्योंकि मध्य प्रदेश हुआ, गुजरात हुआ, यहाँ पे सोयाबीन की जो प्लांट्स हैं वो बड़े पैमाने पर हैं और इनके पास सोयाबीन का स्टॉक बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए ये बड़े लेवल्स पर भी, ऊंची दरों पर भी, बड़ी कीमतों पर भी सोयाबीन की जो खरीद है वो लगातार कर रहे हैं। अगर ये ऊंचे स्तर पर खरीद नहीं करेंगे सोयाबीन की तो इनके प्लांटों पर भी ताला लगता नजर आ सकता है। तो किसानों से यही आग्रह कर रहे हैं अभी जानकार कि अपनी सोयाबीन अभी और रोक लें, थोड़ा और होल्ड करके चलें, जिससे कि आगे दामों में आपको और तेजी मिले।